Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा के एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर एट है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था जुनवो जब वापस रेस्टोरेंट पहुंचता है तो जुनजो जो कि बेंच के ऊपर सो रही थी वो अचानक से मुड़ जाती है और जुनवो के ऊपर गिर जाती है। जुनवो कहता है ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं इतना अनकंफर्टेबल फील क्यों कर रहा हूँ। खैर वो जुनजो को वापस लिटाता है और उसे ब्लैंकेट से कवर भी कर दिया था। उसी के बारे में सोच रहा था कि तभी अचानक से जुनजो की दर्द होने लगता है। जुनवो को ऐसा लगता है शायद इसकी तबीयत बिगड़ रही है। वो कहता है कि मैं क्या करूँ। के बाद वो जुनजो को वही विटामिन पेन किलर समझ के दे देता है और उसके बाद उससे कहता है जुनजो क्या तुम वाकई बहुत बीमार हो। जुनजो अपनी आंखें खोलती है लेकिन फिर वो ऐसे ही सो गई थी। उसके बाद जुनवो वहाँ से जाने लगा था तो वो उसका हाथ पकड़ के कहती है कि प्लीज़ मत जाओ। जुनवो वहीं पे बैठ जाता है। अब अगली सुबह जुनवो जुनजो को हैंगओवर सूप देता है, लेकिन जुनजो से बोलती है पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुमने ये मेरे लिए क्यों प्रिपेयर किया है और तुम यहाँ पे क्यों आए हो। तब जुनवो उससे बोलता है बड़े भैया ने मुझे पकड़ लिया और इसीलिए अब मुझे कुछ और दिन यहाँ पे रुकना पड़ेगा। तो जुनजो बोलती है पर तुम्हारी बहन ने तो तुम्हें कार्ड दिया था। जुनवो बोलता है उसने कहा था कि बड़े भाई से बच के रहना है, लेकिन बड़े भैया ने पकड़ लिया, इसलिए अब तो मुझे यहीं पे रहना पड़ेगा। जबकि वहाँ पे प्रेसिडेंट सॉन्ग बता रहे थे अपनी बहन को कि जुनवो अचानक से मेरे सामने आया और उसने कहा कि मैं यहाँ नहीं रह सकता हूँ ना। जुनवो की बहन कहती है वो भला तुम्हारे सामने क्यों आएगा अपने आप को पकड़वाने के लिए। तो वहीं जिंजो सोच रही थी आखिर जुनवो वापस क्यों आया है। तब पोंग कहता है वो आपके लिए वापस आया है नूना। जिंजो कहती है इसका मतलब तुमने उसे बता दिया कि हमें हेल्प चाहिए मेयर की पार्टी के लिए। पोंग कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, वो पार्टी के लिए नहीं आपके लिए वापस आया है। जुनजो अब इसी ख्यालों में खो चुकी थी कि तभी जुनवो से पूछता है ब्रोकली कहाँ पे रखी हुई है। जुनजो कहती है फ्रिज में ही होगी। फिर जब वो फ्रिज में देखने के लिए जाती है तो जुनवो भी पीछे से आ जाता है और अब जुनजो को तो अनकंफर्टेबल फील होने लगता है। वो टर्न होती है तो वो तो जुनवो की तरफ देख रही थी और जुनवो ब्रोकली को। वो जुनजो से कहता है क्या वैसी खड़ी रहोगी, फ्रिज बंद भी करने दोगी मुझे। वो साइड हटती है। वो अपनी हार्ट बीट कंट्रोल कर ही रही थी कि जुनवो बोलता है देखा मेरे बिना सड़ गई ना। जुनजो बोलती है मैं कहाँ सड़ी हूँ तुम्हारे बिना। जुनवो कहता है मैं ब्रोकली की बात कर रहा हूँ। जुनवो कहता है मेरे पीछे तुमसे कुछ भी संभाला नहीं जा रहा था। जुनजो कहती है मैंने सब कुछ संभाला है और तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे खुद आए हो, तुम्हें धक्के मार के निकाला गया है, चले जाओ हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। जुनवो बोलता है अच्छा रात को किसने हाथ पकड़ के कहा था कि मत जाओ। अब जुनजो को शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। फिर जुनवो जुनजो से कहता है तुमने मेरा सी फूड भी खा लिया, अब अगली बार तुम्हें मेरे लिए पकड़ के लाना होगा। जुनजो के बोल देती है। उसके बाद जुनवो को दिखाया जाता है जो कि इसी सोच में था क्या उसे जुनजो से डायरेक्ट बात करनी चाहिए उसकी बीमारी के बारे में। तब वो पोंग से पूछता है, कहता है कि आज मैं जुनजो से बात करके रहूंगा। तब पोंग उससे कहता है सब कुछ जैसे चल रहा है वैसे चलने देते हैं ना, क्या आपको ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही है। जुनजो बहुत ज़्यादा परेशान भी हो सकती है अगर आप उससे ये सब कुछ पूछेंगे, लेकिन जुनवो फिर भी नहीं मानता और निकल जाता है वहाँ से। और पोंग को लगता है मुझे ये सब कुछ साफ साफ जाकर के बता ही देना चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ मेयर को दिखाया जाता है जिसकी पार्टी जुनजो के रेस्टोरेंट में होने वाली थी।
इसीलिए वो अंकल बोलते हैं उससे, बहुत अच्छा है, आप अपनी शादी की पूरी तैयारियों में लगे हुए हैं। तब मेयर कहता है, ये किसी भी लड़की को पटाने के लिए नहीं है, ये तो बस ऐसे है कि हम एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, एक दूसरे को जानने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अंकल बोलते हैं, हाँ हमें सब कुछ पता है, तुम लगे रहो, हम तुम्हारी हेल्प करेंगे। यहाँ पे मेयर को समझ नहीं आता कैसी हेल्प करेंगे, लेकिन अंकल ने तो अपने कलीग के साथ मिल करके एक प्लान बना लिया था जिंजो और मेयर को साथ में लाने का। और फिर वो जाते हैं जिन्वो के पास, उसे कहते हैं, हमें तुम्हारी हेल्प चाहिए, तुम हमारी हेल्प करना मेयर और ली जिंजो को साथ में लाने के लिए। ये लोग मदद लेने भी तो बहुत सही बंदे के पास पहुंचे थे। वो कहता है, जिंजो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है उस मेयर हुआंग के अंदर, आप अगर उसे ना ही कोई सरप्राइज दें तो अच्छा होगा। लेकिन अंकल उसे तो प्लान बताने लगते हैं कि हमारे ऑफिस के सारे लड़के हुआंग से पंजा लड़ाने में हार जाएंगे, फिर मिस ली जिंजो उनसे इंप्रेस हो जाएंगी। सिर्फ इतना ही नहीं, जीतने वाले को एक लॉकेट मिलेगा और फिर वो जाकर के मिस ली जिंजो को पहनाएंगे और फिर दोनों साथ में आ जाएंगे। इतना ही नहीं, वो जिन्वो से कहते हैं कि हमें उन लोगों को ड्रिंक्स करा करके अकेले छोड़ना होगा, रोमांटिक माहौल बनाना होगा। वो जिन्वो को जिम्मेदारी देते हैं कि तुम इस चीज़ का ध्यान रखना कि कोई भी उन्हें डिस्टर्ब ना करे। जिन्वो कहता है, इतना ही काफ़ी थोड़ी ना है, मैं वहाँ पे पीछे पियानो भी बजा दूंगा रोमांटिक धुन लगा करके कि उन्हें और कोई डिस्टर्बेंस ना हो। यहाँ पे अंकल तो सीरियस हो जाते हैं, जबकि जुनवो गुस्से में था। फिर तब जुनवो बोलता है, ऐसा कभी नहीं होगा, जुनजो कभी भी फ्री में उस नेकलेस को एक्सेप्ट नहीं करेगी। लेकिन अंदर जुनजो वो तो फ्री की कैप भी नहीं छोड़ती। वो बोल रही थी पोंग से, जो भी फ्री में मिले उसे कभी नहीं छोड़ना चाहिए। अब आगे जुनवो अंदर आता है और जुनजो से दिखाती है, देखो फ्री में मुझे ये कैप मिली। अब जुनवो से पूछता है, जुनजो अगर तुम्हें फ्री में कुछ भी मिलेगा तो क्या तुम उसे नहीं छोड़ोगी? जुनजो कहती है, लगता है तुम मुझे भी जाने नहीं हो, फ्री में मैं तो एक रुपया भी नहीं छोड़ती हूँ, ये तो कैब थी, फ्री में मुझे कुछ भी मिलेगा मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगी। यहाँ पे जुनवो तो हैरान हो जाता है, ये तो नेकलेस लेकर के उसके प्यार में पागल ही ना हो जाए कहीं। अब आगे रात को पार्टी स्टार्ट हो जाती है और सारे एम्प्लॉयज़ अपने प्लान में लग जाते हैं। वो मेयर के बराबर में ही जुंजो को ज़बरदस्ती बिठा देते हैं और फिर मेयर से उसे ड्रिंक भी सर्व करवाते हैं। अब जुंजो इन्हीं के साथ बैठी हुई है मेयर के बराबर में, ये वाली बात पोंग बता देता है जुनवो को। जुनवो तो पहले से ही जेलिस हो रहा था। खैर इधर इन लोगों का आगे का प्लान स्टार्ट हो जाता है पंजा लड़ाने का और सभी लोग मेयर से हार रहे थे। लास्ट राउंड होता है, इसमें नेकलेस भी रखा जाता है। फिर सभी लोग मेयर से पूछते हैं कि आप किसे देंगे इस नेकलेस को? मेयर बोलते हैं, जो भी लड़की मेरे लिए ज़्यादा चेयर करेगी ये नेकलेस मैं उसे दे दूंगा। तब सारी फीमेल एम्प्लॉय मेयर की तरफ से दूसरी तरफ जाकर के खड़ी हो जाती हैं, सिर्फ जुंजो ही वहाँ पे खड़ी रह गई थी। तो मेयर उससे कहता है, तुम करोगी मेरे लिए चेयर? अगर तुम करोगी तो फिर ये नेकलेस मैं तुम्हें दूंगा। जुंजो तो खुश हो जाती है, फ्री में नेकलेस मिलेगा। वो कहती है, ऑफकोर्स फाइटिंग मेयर, मैं आपके लिए चेयर करूंगी। अब ये मैच स्टार्ट हो उससे पहले ही जिन्वो आकर के कहता है, मैं भी चेयर करूंगा, वैसे भी मेयर ही जीतने वाला है क्योंकि ये मैच तो पहले से ही सेट है। सभी लोग अब जुनवो की तरफ देखते हैं, वो उससे पूछते हैं, आखिर तुम्हें कैसे पता कि ये चीटिंग करेगा? तब जुनवो बोलता है कि अभी ये सीधे हाथ से खा रहा था और अब उल्टे हाथ से पंजा लड़ा रहा है, तो कोई भी बता सकता है कि ये हारने की प्लानिंग करके आया है। मेयर कहता है, ठीक है ये सीधे हाथ से लड़ेगा। लेकिन जुनवो कहता है, अब क्या पता सीधे हाथ से भी पूरा जोर लगाए न लगाए। तब मेयर खड़ा हो जाता है और कहता है, अब बात मेरी इज्जत की आ गई है, इसका मतलब ये है कि अगर कोई भी पंजा मुझसे लड़ाएगा तो वो हार ही जाएगा। तुम तो फेयर होगी ना मिस्टर जुनवो, तो तुम मेरे साथ पंजा लड़ाओ, देखते हैं कि कौन जीतता है। जुनवो कहता है, ठीक है।
और जुंजो से कहता है, जुंजो तुम्हें वो नेकलेस चाहिए, मैं तुम्हारे लिए लेके आऊंगा। अब जुंजो देख रही थी दोनों लड़के उसके सामने लड़ने की पोजीशन में आ गए थे। यहाँ पे दोनों पंजा लड़ाना स्टार्ट करते हैं। जुंजो जुनवो की साइड खड़ी हुई थी। तब पोंग उससे बोलता है, नूना आप परेशान क्यों हो रही हो, दोनों में से कोई भी जीते, नेकलेस तो आपका ही है, पर आपका दिल क्या कहता है, आप किसे जिताना चाहती हैं? तो जुंजो सोचने लगती है कि उसका दिल क्या कहता है और फिर वो अपने ख्यालों की दुनिया में पहुंच गई थी, जहाँ पे दो दो लड़के तलवार निकाल करके उसके लिए लड़ रहे थे। और पोंग पूछ रहा था, रानी साहिबा बताइए आपका दिल क्या कहता है? जुंजो चिल्लाने लगती है, मेरा दिल क्या कहता है, मेरा दिल क्या कहता है। और फिर रियलिटी में आने के बाद उसका दिल जो कहता है वो वही करती है। वो मेयर के सामने उसकी मॉडलिंग वाला पोज बना देती है, जिससे मेयर चौंक जाता है उसे देख करके। और जुनवो मैच जीत गया था, जुनजो ने चीटिंग कर दी थी। मेयर तो दंग बैठा ही रह गया था कि उसकी आंखों के सामने क्या हो गया। अब आगे जुनवो जुनजो से कहता है, जुनजो मैं नेकलेस जीत गया तुम्हारे लिए। जुनजो कहती है, ये मुझे मत दो, जिसे तुम लाइक करते हो उस लड़की को दे देना। जुनजो वहाँ से चल जाती है और तभी जुनवो को एक फ़ोन कॉल आता है और वो वहाँ से जल्दी जल्दी में निकलता है। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है रिजॉर्ट का सीन, जहाँ पे जीवन बोल रही थी कि मैंने भी जुनवो को यहाँ पे बुला लिया है। खैर यहाँ पे बात चल रही थी रिजॉर्ट की एनुअल सेलिब्रेशन पार्टी की, जहाँ पे जुनवो की बहन हीरा बोलती है अपने बड़े भाई से कि आप पार्टी में किसे अपने साथ लेकर के आने वाले हैं। तभी जीवन बोलती है कि अगर पार्टी में कोई और आपके साथ नहीं आने वाला है तो मैं आपकी पार्टनर बनने के लिए रेडी हूँ। पर मिस्टर सॉन्ग साफ साफ मना कर देते हैं। वैसे हीरा ने ये भी कह दिया था, जीवन तुम कैसी बातें कर रही हो, जुनवो है तो सही तुम्हारा पार्टनर बनने के लिए। मिस्टर सॉन्ग पूछते हैं कि तुम्हारे बीच में कुछ चल रहा है। यहाँ पे जीवन साफ मना करती है कि वो सिर्फ मेरा दोस्त है, लेकिन हीरा बोलती है अब रहने भी दो, जुनवो तुम्हें लाइक करता है। ये सुन करके यहाँ पे जीवन को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा चढ़ रही थी। बाद में वो जाकर के मिस्टर सॉन्ग को सारी बातें समझा रही थी कि उसके और जुनवो के बीच में कुछ भी नहीं है। इवन दो वो जाकर के उनसे साफ साफ बात भी करती है कि वो उनकी पार्टनर बन के जाना चाहती है उस पार्टी के अंदर। लेकिन मिस्टर सॉन्ग बोलते हैं, तुम्हारी बातों से ऐसे लग रहा है तुम सिर्फ पार्टी के लिए मेरी पार्टनर नहीं बनना चाहती हो। जीवन साफ कहती है कि वो उनकी लाइफ पार्टनर बनना चाहती है, ऐसे भी उसने अपनी इंगेजमेंट तोड़ी है और उनकी भी तो एक शादी पहले ही हो चुकी है। लेकिन मिस्टर सॉन्ग उसके सफ़र को साफ रिजेक्ट करके यहाँ से चल जाते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में तो उनकी जल परी थी। उसी तरफ जुंजो देखती है वो नेकलेस वहाँ से गायब है। उसे लगता है जुनवो जीवन को देने के लिए गया है और वो खाली नेकलेस का डिब्बा मेयर भी देख लेता है। पार्टी खत्म होने के बाद वो जुंजो से नेकलेस के बारे में पूछता है। जुंजो कहती है जुनवो देने के लिए गया है अपनी गर्लफ्रेंड को। हुआंग कहता है क्या तुम पागल हो, उसने वो तुम्हारे लिए जीता था। जुंजो कहती है हाँ मैंने उससे मना किया कि मुझे वो नहीं चाहिए। तब हुआंग कहता है मैं समझ गया हूँ तुम एक नंबर की इडियट हो, तुम्हें उस लड़के के लिए चेयर करना चाहिए था जो कि तुम्हें पसंद करता है, ना कि उसके लिए जिसे तुम पसंद करती हो। मेयर ने जल्दबाजी में अपनी फीलिंग्स कन्फेस कर दी थी, लेकिन जुंजो सुनती है ना कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं जुनवो को लाइक करती हूँ। हाँ मैं उसे बहुत लाइक करती हूँ। मेयर कहता है तुमने ध्यान से सुना तो सही कि मैंने क्या कहा है। जुंजो कहती है हाँ पता चला, तुमने मुझे इडियट भी कहा, तुम मुझे इडियट कैसे कह सकते हो। मेयर तो अपना सिर पकड़ लेता है और कहता है तुम सच में इडियट हो, तुम्हें कुछ भी समझाने का कोई फायदा है ही नहीं। कहता है मैं दोबारा बोलता हूँ कि मैंने क्या बोला था। अब वो बोले उससे पहले ही तो वहाँ पे जीवन पहुँच गई थी जुनवो का मालूम करते हुए। जुंजो कहती है वो तो तुमसे मिलने के लिए गया था। जीवन कहती है पर आया नहीं, मैं अंदर इंतजार कर रही हूँ उसका। ये देख के जुंजो खुश होने लगती है कि उसने नेकलेस अभी तक जीवन को नहीं दिया, वो कहीं और गया है। वो मेयर से कहती है अब बोलो तुम क्या कह रहे थे। मेयर कहता है रहने दो, तुम वाकई इडियट हो, तुम्हें समझाने का कोई फायदा नहीं है। वही हमें जुनवो को दिखाया जाता है जो कि अपने एक सीनियर डॉक्टर से मिलने के लिए गया था।
जुंजो की बीमारी के बारे में। जब वो वहाँ से लौट रहा था तो सोच रहा था, डॉक्टर ने कहा है ये मेडिसिन बहुत पावरफुल है, लगता है वो अपनी बीमारी का इलाज नहीं कराना चाहती, तुम उसे मना करके सियोल लेके आओ जल्द से जल्द, हमें उसकी बीमारी का इलाज करना होगा। वो जुंजो को लेकर बहुत टेंशन में था और तभी जुंजो से कहती है बाहर निकलो, कहाँ चले गए थे पार्टी से, सारा काम मुझे अकेला करना पड़े, इसीलिए जुनवो हाँ ही बोल देता है, उसके साथ काम कर रहा था। तभी जुंजो बोलती है जीवन आई थी। जुनवो बोलता है हाँ मुझे पता है पार्टी होने वाली है, इसीलिए आई होगी वो। जुंजो को भी पार्टी में चलने का ऑफर करता है। जुंजो तो मान जाती है फ्री में जाने के लिए। जुनवो जुंजो से कहता है कि क्या तुम्हें मुझसे कुछ कहना है तो तुम कह सकती हो। जुंजो कहती है नहीं, तुम इस बारे में बात क्यों कर रहे हो। तब जुनवो से कहता है पार्टी के बाद एक तुम्हारी फेवरेट जगह पे जाएंगे कि मुझे तुमसे कुछ कहना है। जुंजो तो खुश हो जाती है और तो और जुनवो ने अब वो नेकलेस भी जुंजो को ही दे दिया था। वो तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही थी उस नेकलेस को मिलने के बाद। लेकिन जुनवो जुंजो की बीमारी के बारे में सोच करके बहुत परेशान था। स्टे जुंजो काफ़ी अच्छे से रेडी होकर आती है पार्टी के लिए। जुनवो उसे देखता रह गया था, लेकिन जुंजो से बोलती है मैं अपना पर्स भूल गई हूँ, ऊपर से लेके आती हूँ। जब वो पर्स लेने के लिए गई थी तभी जुनवो पोंग से बोल देता है कि आज मैं जुंजो से बात करके रहूँगा उसकी बीमारी के बारे में। पोंग सोचता है क्या मुझे पहले ही बता देना चाहिए था कि जुनवो भी अपने उन्हीं प्रोफेसर डॉक्टर से मिलने के लिए गई थी जिनसे जुनवो मिलने के लिए गया था जुंजो की बीमारी के बारे में। तो उसे वहाँ से पता चल जाता है कि जुनवो की कोई दोस्त है जो बहुत ही ज़्यादा बीमार है। जीवन सोच रही थी आखिर कौन सी दोस्त है जुनवो की, कि तभी देखती है जुनवो जुंजो को ही पार्टी में लेकर के आया है अपने साथ और कहती है इसे लाने की क्या ही ज़रूरत थी। तो वहीं जुंजो पार्टी में पोंग से बोल रही थी मैं चाहती हूँ बस जुनवो और उसके भाई में सब कुछ ठीक हो जाए और फिर वो वापस चला जाए अपने भाई के पास। पोंग कहता है नूना जो दिन मिले हैं उसे एंजॉय कर लेते हैं, पता नहीं शाम को सब कुछ उल्टा पुल्टा भी हो सकता है। जुंजो तो हैरान थी इसकी बातें सुन करके। तो वहीं जुनवो की बहन हीरा उससे पूछती है कि आखिर तू भाई के सामने क्यों गया था जानबूझ करके, बता कब तक वो लड़की उस रेस्टोरेंट को रखने वाली है। जुनवो कहता है पता नहीं, एक दिन का भी। बेचारा बड़ा डिप्रेस था उसकी बीमारी के बारे में सोच करके। तो वहीं ये जीवन पोंग से मालूम करने की कोशिश करती है जुंजो आजकल बहुत परेशान है, उसकी एक दोस्त बहुत बीमार जो है। तो पोंग के मुँह से निकल जाता है आप ली जुंजो की बात कर रही हो और वो तो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है। अब जीवन को सब पता चल चुका था। के बाद वो जुंजो के पास पहुंचती है। जुंजो का तो मुंह उतर गया था इसे देख करके। इसे बोलती है तुम तो बहुत खुश होगी, जुनवो तुम्हें अपनी पार्टनर बना करके पार्टी में जो लाया है। जुंजो बोलती है क्यों, क्या मैं खुश नहीं हो सकती, मुझे तो लगता है तुम ना खुश हो, जरा धरती पे आ जाओ। तभी यहाँ पे जीवन उससे बोलती है धरती पे आने की जरूरत तो तुम्हें है। वो उसे सारी सच्चाई बता देती है कि जुनवो उसकी केयर इसलिए कर रहा है क्योंकि उसे लगता है कि जुंजो बहुत जल्द मरने वाली है। ये जानकर के हैरान होती है। तो वहीं दूसरी तरफ जुनवो अब ढूंढ रहा था जुंजो को, फोन मिलाने की कोशिश कर रहा था, वो रिसीव नहीं कर रही थी। तभी जीवन उससे कहती है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है जुनवो। जुनवो कहते हैं अभी नहीं, मैं किसी को ढूंढ रहा हूँ। जीवन कहती है मुझे पता है ली जुंजो को ढूंढ रहे हो, उसी के बारे में बात करनी है। अब ये जीवन जुनवो को सब कुछ बता देती है कि तुम्हें ये लोग उल्लू बना रहे हैं, जो बिल्कुल भी बीमार नहीं है और ना ही मरने वाली है, ये सब कुछ एक झूठ था। ये सुन करके जुनवो बहुत ज़्यादा हैरान होता है, उसे बहुत बड़ा धक्का लगा था जैसे। ऐसी हैरान हालत में ही वहाँ से निकलता है। तो दूसरी तरफ जुंजो वो उसी जगह पे थी जहाँ पार्टी के बाद इन दोनों ने मिलने का डिसाइड किया था। वो काफ़ी इमोशनल थी, सोच रही थी कि जुनवो आज तक जो उसकी केयर करता आया है वो इसीलिए क्योंकि उसे डर था कि मैं मर जाऊंगी। वो बहुत ज़्यादा रो रही थी और इतने में ही वहाँ पे जुनवो भी पहुँच जाता है। जुंजो उसे देखती है, जुनवो बहुत गुस्से में था और उसकी तरफ आगे बढ़ता है। खैर इसी के साथ ही वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है then video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।